गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? कल से दूसरे टेस्ट मैच की शुरुआत होने जा रही है भारत BANGLADESH के बीच में। बारिश भी कानपुर में हुई, लेकिन उम्मीद करते हैं कि मैच की शुरुआत बिल्कुल सही समय पर हो जाए। साढ़े नौ बजे सुबह मैच की शुरुआत होने जा रही है और यह मुकाबला बहुत खास होगा। शाकिब अल हसन के बारे में आप लोगों ने सुन ही लिया होगा कि मे बी पॉसिबल हो सकता है ये उनका लास्ट टेस्ट मैच हो या ज़्यादा से ज़्यादा एक और टेस्ट मैच खेलें। लेकिन इस समय हम बात करेंगे भारतीय टीम की PLAYING XI को लेकर के, और भारतीय टीम की PLAYING XI almost done and dusted, यानी कि तैयार है और एक बड़ा बदलाव भी भारतीय टीम ने कर दिया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्रिप्शन का जो मीटर है दोस्तों उसे तेजी से भगाइए और लगातार चैनल को सब्सक्राइब अपने दोस्तों से भी करवाइए। और यहां पर सिर्फ खबरें मिलेगी खास, नो बकवास। SPORTS TALK CHANNEL का यही मंत्र है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लीजिएगा। कौन से शहर से आप हमारे प्यारे प्यारे दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं, क्रिकेट के इतने जानकार आप लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, वो भी आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो PLAYING XI भारतीय टीम की आई है उसमें एक बदलाव किया गया है और स्टार प्लेयर जिन्होंने कि पहले टेस्ट मैच में भी कमाल का प्रदर्शन किया था, भविष्य उनका बहुत उज्जवल नजर आ रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दूसरे टेस्ट मैच में उनको बाहर बैठना पड़ेगा। यह खबर आ चुकी है, यह खबर, अ, रिपोर्ट के माध्यम से जो आ रही है, और बाएं हाथ के स्पिन गेंदबाज को मौका मिलेगा। अब सवाल यह है कि अक्षर पटेल को या फिर कानपुर के लोकल बॉय KULDEEP YADAV को भारतीय टीम मौका देने जा रही है। तो आपको बता दें कि KULDEEP YADAV के खेलने के चांसेस पूरे बन रहे हैं कल के मैच में। हालांकि इससे पहले जो हमने कानपुर में मैच खेला था न्यूजीलैंड के खिलाफ 2022 में, वहां पर 3 स्पिनर को हमने खिलाया था, उसमें अक्षर पटेल, रविंद्र जाडेजा और रविचंद्रन अश्विन थे। लेकिन वो मैच बड़ा थ्रिलर था, एक तरीके से बहुत ही रोमांचक मैच था और टेस्ट मैच की आखिरी गेंद तक ये जो मुकाबला है वो चलता रहा। न्यूजीलैंड के आखिरी बल्लेबाज आउट नहीं हुए, भारतीय टीम को मैच ड्रॉ करना पड़ा। श्रेयस अय्यर का वो डेब्यू टेस्ट मैच था और शतक लगाया था श्रेयस अय्यर ने। सेकेंड इनिंग में भी उन्होंने अच्छी बैटिंग की थी। लेकिन आपको बता दें भाई कि जो PLAYING XI है टीम इंडिया की वो इस तरीके से है, आप लोग भी सुन लीजिएगा और आप भी अपनी PLAYING XI के बारे में SPORTS TALK CHANNEL को जरूर बताएगा। जैसे कि मैंने कहा कि यहां पर आपको खबरें मिलेगी खास, इंफॉर्मेशन बिल्कुल खास मिलेगी, नो बकवास। तो चैनल को भी सब्सक्राइब करते रहिएगा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कप्तान rohit sharma, जो कि भारतीय टीम के लिए ओपन करेंगे और साथ ही साथ यशस्वी जायसवाल जैसा नाम है वैसा उनका प्रदर्शन रहा है। और चेन्नई के फर्स्ट इनिंग में उन्होंने अर्धशतक लगाया, लेकिन उम्मीद करता हूं कि कानपुर में इनके बल्ले से बड़ा स्कोर आए, क्योंकि जायसवाल बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हमारे लिए हैं। 700 से ज्यादा रन इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ में बनाया था।
तीन नंबर पर आएंगे prince of Indian cricket Shubman Gill. इन्होंने अच्छी बल्लेबाजी की थी सेकेंड इनिंग में, फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप हो गए थे, खाता नहीं खोल पाए थे, लेकिन उसका जवाब इन्होंने शतक से दिया। नाबाद 119 रन मेरे ख्याल से इन्होंने बनाए। तो तीन नंबर पर आपके शुभमन गिल खेलेंगे। चार नंबर पर virat kohli खेलने के लिए आएंगे और इनके लिए भी प्रार्थना करेंगे कि इनके बल्ले से रन जरूर देखने को मिले। प्रेशर में हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि भाई बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि रन नहीं आ रहे हैं, virat kohli का पीक खत्म हो चुका है। हालांकि मेरा अभी भी मानना है कि virat kohli के लिए, जो मैं आज से पांच साल से कह रहा हूं, never say never with Virat Kohli, Virat Kohli का अंत नहीं होगा, तो ये कहना गलत है। बाकी ठीक है, अभी बल्ला नहीं चल रहा है, I totally understand and मुझे पूरा यकीन है कि बल्ले से उनके रन आने चाहिए। rohit sharma, virat kohli को लेकर के मैं बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेता हूं, ये रन करेंगे, ये मेरा वादा है। तो चार नंबर पर virat kohli आएंगे। पांच नंबर पर खेलने के लिए आएंगे आपके केएल राहुल, और इनको फिर से मौका मिला है तो केएल राहुल के लिए भी कमाल लाजवाब प्रदर्शन हो, यही हम सब उम्मीद कर सकते हैं। छह नंबर पर आएंगे आपके विस्फोटक बल्लेबाज ऋषभ पंत। इनफैक्ट ऋषभ पंत पांच नंबर पर आएंगे, छह नंबर पर केएल राहुल आएंगे। लेकिन ऋषभ पंत के बारे में खासतौर पर टेस्ट मैचेस में कुछ ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, कुछ बताने की जरूरत नहीं है। He is the best, वो सबसे बेस्ट आपके प्लेयर हैं, मैच विनर हैं। इसके अलावा अब बात आती है रविचंद्रन अश्विन, रविंद्र जाडेजा, ये दोनों तो होंगे। kuldeep yadav का नाम आ रहा है, यानी कि kuldeep yadav खेलेंगे कल के टेस्ट मैच में एंड आकाशदीप को बाहर का रास्ता दिखाया गया है। एंड then आपके पास में मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह, ये भी खेलते हुए नजर आएंगे। यानी कि rohit sharma, यशस्वी जायसवाल, इसके अलावा आपके तीन नंबर पर शुभमन गिल, चार नंबर पर virat kohli, पांच नंबर पर खेलेंगे ऋषभ पंत, छह पर केएल राहुल, सात पर जाडेजा, आठ पर रविचंद्रन अश्विन, नौ नंबर पर kuldeep yadav, दस नंबर पर आपके बुमराह और ग्यारह नंबर पर मोहम्मद सिराज। तो ये आपकी PLAYING XI कल के मैच की नजर आ रही है और इसी PLAYING XI के साथ में मोस्ट लाइकली भारतीय टीम जो है वो हमला करने जा रही है BANGLADESH के ऊपर में। और यही उम्मीद करेंगे कि कानपुर में भी टीम इंडिया कुल मिलाकर के बारह अंक निकालने में सफल हो जाए, क्योंकि मामला वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप से जुड़ा हुआ है। और rohit sharma के लिए मैंने ये वादा किया है आप लोगों से कि कम से कम rohit sharma अभी दो और आईसीसी ट्रॉफी जीतेंगे। इसीलिए दो हज़ार पच्चीस में भारतीय टीम को ना सिर्फ डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेलना है, बल्कि यहीं पर बैठ करके हमें सेलिब्रेट भी करना है, ये वादा है। इसीलिए मैं कह रहा हूं SPORTS TALK CHANNEL को Subscribe कर लीजिएगा, यहां पर सिर्फ इंफॉर्मेशन आपको खास मिलेगी, नो बकवास। चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा।